स्वागत है दोस्तों आपके और हमारे YouTube channel DK Cyberzone में। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि masked aadhaar card क्या होता है, कैसे डाउनलोडिंग करते हैं, इसी के बारे में आज आपको बताएंगे। तो वीडियो में बने रहे, वीडियो को पूरा देखें। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो masked aadhaar card क्या है? Masked aadhaar card आपके aadhar card के जैसा ही होता है। इसमें क्या होता है कि आपका जो एट डिजिट जो होता है वो आपको दिखाई नहीं देता है, उसमें स्टार लगा हुआ होता है, और फोर डिजिट जो होता है वो आपको शो होता है। जो आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे हैं कि आपका एट डिजिट शो नहीं हो रहा है, फोर डिजिट शो हो रहा है, इसी को masked aadhaar card बोला जाता है। तो चलिए इसे जानते हैं कैसे डाउनलोडिंग करते हैं। तो चलिए मेरे पीसी स्क्रीन पे आपको हम डाउनलोडिंग करना बताते हैं कैसे डाउनलोडिंग करते हैं।
Masked aadhaar card downloading करने के लिए आपको क्रोम ब्राउजर में सर्च करना है माई आधार। माई आधार सर्च करने के बाद आपको सबसे पहले वाले लिंक पे क्लिक करना है। जैसे ही पहले वाले लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा, तो लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको आधार नंबर को फिल करना है। ये जो कैप्चा दिया हुआ है इस कैप्चा को इसमें फिल करना है और सेंड ओटीपी वाले पे क्लिक करना है। तो चलिए मैं फिल कर लेता हूँ। फिल करने के बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपके aadhar card के रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे फिल करना है। फिल करने के बाद आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप aadhar card के ऑफिशियल साइट पे लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोडिंग आधार, तो डाउनलोडिंग आधार के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही डाउनलोडिंग आधार पे क्लिक करेंगे तो आपसे यहाँ पे देखिए बताया जा रहा है कि do you want a mask Aadhaar card, यहीं पे आपको इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे ही masked aadhaar card के ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका aadhar card जो है masked aadhaar card में बदल जाएगा। उसके बाद आपको डाउनलोडिंग का ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा, तो डाउनलोडिंग के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही डाउनलोडिंग के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका aadhar card जो है पीडीएफ में डाउनलोडिंग हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा aadhar card जो है डाउनलोडिंग हो गया है। तो इसको ओपन करने के लिए इस पे क्लिक करना है। जैसे इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपसे पासवर्ड मांगेगा। तो इसमें पासवर्ड आपका जैसे नाम दीपक होगा तो आपका शुरू का फोर डिजिट लिखना है, वो भी कैपिटल लेटर में ईयर लिखना है। जैसे आपका जो साल होता है 2004, 2006, उन्नीस सौ छियानवे, जितना में आपका जन्मदिन हो, जितने ईयर में आपका जन्म तिथि होगा वो लिखना है। जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे हैं, ऐसे ही आपको लिखना है। तो चलिए मेरा नाम दीपक है तो मैं शुरू का कैपिटल लेटर में लिख लेता हूँ और मेरा 2004 का जन्मदिन है तो 2004 लिखकर सबमिट करेंगे तो मेरा aadhar card का पीडीएफ जो है ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा masked aadhaar card जो है यहाँ पे एट डिजिट देख सकते हैं कि जैसे मैंने बताया था कि आपका एट डिजिट शो नहीं होगा, तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो फोर डिजिट है वो शो हो रहा है। इसी को masked aadhaar card बोला जाता है।
इसे आप कहीं भी यूज कर सकते हैं। इससे आपका मिसेस होने का बहुत ही कम चांस है। इसे आप गलत इस्तेमाल कोई नहीं कर सकता है। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा। तब तक के लिए बाय।